तो हेलो गाइस यार, कैसे हो आप सभी लोग? और यार आज की वीडियो में भाई हम सीखने जा रहे हैं कि भाई हम chicken farm कैसे बनाए, या भाई आप उसको infinite food farm भी कह सकते हो। तो यार आज की वीडियो एंड तक देखना, क्योंकि यार एंड में मैं आपको एक बोनस टिप बताने वाला हूँ कि कैसे भाई हम इस फार्म को और प्रोडक्शन को और ज़्यादा इंक्रीज़ कैसे कर सकते हैं। तो चलो यार, जिसने भी भाई वीडियो को लाइक नहीं किया है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है भाई फटाफट से लाइक और सब्सक्राइब कर देना। अगर भाई आपको वीडियो पसंद आई तो भाई लाइक और सब्सक्राइब करना, वरना भाई मत करना, ठीक है। तो अगर आपको मेरी बोनस टिप भी अच्छी लगी होगी तो भाई तो भी लाइक और सब्सक्राइब कर देना भाई। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो यार इसके लिए सबसे पहले आपको भाई दो चेस्ट चाहिए होंगी। ये भाई इसके पीछे आपको एक हॉपर कनेक्ट करना है, और भाई याद रखना सिर्फ एक ही हॉपर आपको कनेक्ट करना है, भले आप अगर दो कर दो तो काम दिक्कत हो जाएगी। और भाई यहाँ पर आपको एक स्लैब लगा देनी है, और उसके स्लैब के भाई पीछे यहाँ पर नहीं, ये तो भाई मैं ब्लॉक लगा रहा हूँ कि हमारा लाइक डिस्पेंसर को इस तरफ को फेस करे, तो यहाँ पर आपको डिस्पेंसर लगाना है। तो यार अभी थोड़ा सा सेट करने दो, आ, नहीं भाई, आ, तो यार आपको ऐसे ही लाइक इस तरफ मुंह आपको कर कर भाई बाद में स्लैब लगाना, ताकि आपका लाइक जहाँ पर डिस्पेंसर का भी फेस है ना तो ऐसे फेस होना चाहिए, ठीक है। तो अभी हम पिछले ब्लॉक को तोड़ देते हैं सारा सबको। तो अभी हमको इस डिस्पेंसर में के पीछे हॉपर्स कनेक्ट करने हैं। तो यार इन हॉपर को कनेक्ट करने का रीज़न ये है कि यहाँ पर हमारी चिकन्स आएंगी, ठीक है, और चिकन जो भी अंडे देगी तो वो डिस्पेंसर में जाएगा, ठीक है। और भाई यार डिस्पेंसर ही यूज़ करना, ड्रॉपर ना यूज़ करना आप। मेरे मुझसे भाई गलती से ड्रॉपर यूज़ हो गया था तो उसमें भाई फार्म ख़राब हो जाएगा। और ये भाई आपकी एडिशनल है, आपको आप अगर डिस्पेंसर को इतना चौड़ा करना चाहते हो तो कर लो। इसका भाई मीनिंग क्या है कि हमारी लाइक कैपेसिटी बढ़ जाएगी चिकन्स को रखने की। तो यार अभी हमें सिंपली इस सब को ढक देना है साइड से ब्रिक्स लगाकर, जैसे मैं कर रहा हूँ भाई। तो यार फिर ये सब करने के बाद हमें यहाँ पर फ्रंट साइड पर भाई ग्लास लगा देनी है, ताकि हमें विजिबल भी रहे कि चिकन्स आ रहे हैं हमारे, स्पॉन हो रहे हैं कि नहीं, और हमें लाइक चेस्ट खोलने में भी भाई दिक्कत ना हो। तो अभी भाई आपको सिंपली ऊपर जाना है और ऐसे तो आपको इन सारे भाई हॉपर्स पर कारपेट लगा देनी है।
तो इसका भाई रीज़न है कि लाइक आपके ना जो चिकन है वो भाई बीच इस हॉपर में दिक्कत ना दे भाई। तो इसलिए आपको इस सारे हॉपर्स पर भाई कारपेट लगा देने हैं। कोई रंग के भी भाई लगा लो, वो आपकी मर्ज़ी है। तो यार अभी आपको ना यहाँ पर दो की हाइट की वॉल खींचनी है कि आपके चिकन्स बाहर ना आ पाए। और एक ऊपर आप एक रूफ भी बना लेना, वो लाइक आपकी मर्ज़ी से आप कितनी भाई आप हाइट करना चाहते हो। बस ये होना चाहिए कि यहाँ पर चिकन बाहर ना आ पाए और हम उनको फ़ीड भी कर पाए अगर हमने फ़ीड करना हो। तो भाई हमें अब अभी वॉल भी कंप्लीट करती है और रूफ भी कंप्लीट करती। और अंदर आप चाहो तो टॉर्चेस लगा सकते हो, वो भाई आपकी मर्ज़ी है। मैं तो यार इस डर से लगाता हूँ कि यार कोई आपको भाई आपकी किस्मत का कुछ भी नहीं भाई पता। और यार, और अंदर भाई इसकी जगह ज़ॉम्बी ना स्पॉन हो जाए तो भाई मैंने टॉर्चेस लगा दी। तो अभी आप सिंपली चिकन्स के एग लेना, सॉरी आप चिकन के एग तो ले नहीं सकते क्योंकि भाई आप सर्वाइवल में खेल रहे हो। तो आप अपने आप चिकन को भाई सीड से लेकर आना और इसके अंदर लेकर आना। और भाई आप लाइक ऑप्शनल है कि आपको लाइक उनको फ़ीड कर कर उनकी जनसंख्या बढ़ानी है या भाई आप बहुत सारे चिकन एक ही बार में ले आओ। तो यार इन चिकन्स को अभी आपने मारना नहीं है, बस इनको भाई बंद कर देना है ऊपर से स्पॉन कर कर जितने भाई आपको लाइक करना चाहते हो, जितने भाई आपके चिकन यहाँ पर ज़्यादा होंगे उतनी भाई आपकी प्रोडक्शन या ज़्यादा होगी चिकन्स की, chicken farm की भाई आपके की। तो ये आपके ऊपर है भाई कितने आप चिकन लाइक तेज करना चाहते हो फार्म, उतना भाई आप चिकन ज़्यादा लेकर आओ। तो यार अभी हमारा फार्म की बहुत ज़्यादा मेन चीज़ आ गई, वो है भाई थोड़ी सी रेड स्टोनिंग। भाई घबराओ मत, बहुत आसान है रेड स्टोनिंग। रेड स्टोनिंग से नाम से भाई आप घबराओ मत। तो आपको भाई इस डिस्पेंसर के नीचे आ जाना है और भाई दो ऑब्जर्वर के फेस ना कनेक्ट होने चाहिए। तो वो जब कनेक्ट होंगे भाई वो टिक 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 साउंड करेंगे। तो आपको भाई वैसा करना है। और एक ऑब्जर्वर तो मैंने लगा दिया। और भाई एक दिक्कत देखना आप भाई प्लीज़ मेरे जैसी भाई गलती मत करना, फार्म के पहले आप ऑब्जर्वर लगा देना, ठीक है, ऐसे। तो इसका भाई दूसरे का फेस उसके भाई ऊपर होना चाहिए। और अगर भाई आप फार्म के बाद भी लगा रहे हैं तो पहले भाई चिकन्स को मत लेकर आना, ठीक है, पहले सारा काम कर लेना भाई कंप्लीट और बाद में चिकन को लेकर आना। अभी देखो यार ऑब्जर्वर नहीं लग रहा है और भाई मुझे पता नहीं क्या सूझा भाई, मैंने डिस्पेंसर ही तोड़ दिया। अब भाई मैं ऊपरला एक ब्लॉक भी तोड़ूँगा भाई, देखना आप। ये देखो भाई मुझे पता नहीं भाई मुझे क्या हुआ, मैंने भाई ध्यान ही नहीं दिया। और ऑब्जर्वर को लगाने के चक्कर में भाई ऑब्जर्वर तो चलो लगा दिया है, और भाई इतनी हमने समन की हुई चिकन्स को, मैंने अपने इन हाथों से वही मारा। तो चलो अभी वीडियो को टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, वीडियो से आगे बढ़ते हैं। भाई आपको दिखाता हूँ अभी ऑब्जर्वर, अगर आपसे भी ऐसी गलती हो तो आपको ऑब्जर्वर कैसे लगाना चाहिए, सॉरी डिस्पेंसर कैसे लगाना चाहिए।
तो अगर आप
भी मेरे जैसी गलती करो तो सबसे पहले स्लैब तोड़ना और फिर डिस्पेंसर को हॉपर में कनेक्ट करना और फिर स्लैब लगा देना, ठीक है। और फिर हम अभी बाहर निकल कर आएंगे। और यार पहले मैं सबसे पहले भाई आप ऊपर ना, मैं सबसे पहले चेस्ट कनेक्ट कर देता हूँ और एकदम पूरी सेटिंग भाई पहले जैसी कर देता हूँ फार्म की, तब मैं भाई दोबारा वीडियो में आता हूँ। तो यार अभी आपको फार्म के साइड पर आकर ऊपर लैडर लगा देनी है और जो भाई डिस्पेंसर वाली हमें स्लैब ऊपर जगह खाली छोड़ी थी ना, वहाँ पर भाई आपको ट्रैप डोर लगा देना है। और भाई मुझे पता है जितने भी जाने भाई बोनस टिप की वजह से यहाँ पर बैठे, बस यार थोड़ा सा और वेट कर लो, थोड़ा सा। मैं अभी चिकन स्पॉन कर कर भाई अभी बताता हूँ, बस चिकन स्पॉन कर लो। हाँ गाइस फाइनली मैं आपको अभी बताने जा रहा हूँ कि हमारी बोनस टिप क्या है। तो यार भाई बोनस टिप ये है कि अगर आपके स्वॉर्ड में फायर एस्पेक्ट और लूटिंग थ्री लगी हुई है तो भाई आप सेम एज it is मेरे मेरे जैसा फार्म बनाओ। अगर भाई ये आपकी स्वॉर्ड में नहीं है तो आप ऊपर लावा लगा देना। और इसका भी मैं फ़ायदा आपको बताता हूँ। तो गाइस अब हम अगर यहाँ पर चिकन्स आएंगी तो हमारी, हमें लूटिंग थ्री है हमारी स्वॉर्ड में और फायर एस्पेक्ट है, तो इससे क्या होगा कि हमें ज़्यादा चिकन मिलेंगे आइदर देन भाई अगर लावे से मरेंगे, और हमें स्वॉर्ड से कुक हुआ चिकन मिलेगा। तो यार बस यही था, आप अपने हिसाब से बना लो अपना फार्म जैसा भाई आपको ठीक लगे। बट यार मैं तो, मेरे पास स्वॉर्ड में लूटिंग थ्री और फायर एस्पेक्ट है, तो भाई मैं तो ऐसे ही बनाने वाला हूँ जैसे ऊपर ट्रैप डोर लगा दूँ, और अगर ट्रैप डोर आपको नहीं लगाना तो फिर आप ऊपर लावा लगा देना, आपके लाइक वो ऑटोमेटिकली आपको मरते रहेंगे, ठीक है चिकन। ये देखो आपको अभी मैं प्रैक्टिकल करके दिखा रहा हूँ। आप यार ऐसे मत समझना कि हवा में भाई गप्पे मारी जा रहा है ये आदमी तो। तो ये देखो भाई अभी मैंने चिकन यहाँ पर छः सात चिकन भाई स्पॉन करूँगा, छः सात या उससे भाई कम या ज़्यादा हो सकते हैं। तो यार आप गिनना, आप अपने हिसाब से गिनना कि मैं कितने चिकन स्पॉन करना हूँ। और भाई यार ये आप ट्रैप डोर मत लगाना, इसकी जगह ग्लास ही लगाना। तो आपने ये देखा ना कैसे भाई चिकन लाइक उस चेस्ट में नहीं जा रहा सही तरीके से। तो यार मैंने अभी इतने चिकन स्पॉन कर दिए, ठीक है। तो अभी हम चेस्ट खोल कर भाई देखेंगे कि कितना हमें सामान मिला। और भाई मैं अभी ऊपर आपको मैं अपने वाला जलवा दिखाने जा रहा हूँ भाई, स्वॉर्ड वाला, लूटिंग वाली स्वॉर्ड वाला। तो ये देखो हमारे पास भाई ले दे सात चिकन भाई हमने स्पॉन किया और हमारे पास सात ही आए हैं, ठीक है। और अभी भाई स्वॉर्ड का कमाल देखना, अगर आपको भाई मेरे पे यकीन नहीं है तो आप भाई प्रैक्टिकल अपने क्रिएटिव वर्ल्ड में इसको बनाकर देखना। एक बार भाई लावा डालना, एक बार लूटिंग वाली स्वॉर्ड डालना, ये देख लो भाई कितनी प्रोडक्शन का भाई कितना इंक्रीज हुआ ये। तो भाई आप मुझे बताना कि आप कौन सा फार्म बनाने वाले हो, लावा वाला या भाई अपनी लूटिंग वाली स्वॉर्ड वाला। रुको रुको भाई, कहाँ जा रहे हो? अबे भाई यार आपका काम निकल गया, आपने यार वीडियो छोड़ने की सोची। रुको यार, जैसा मैंने आपको कहा था अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना। तो यार अगली वीडियो में हम मिलेंगे। अगर भाई बहुत मज़ेदार वीडियो आएंगी अभी। तो यार बीच में मैं इससे इसलिए बच गया क्योंकि यार मेरे बोर्ड्स के एग्ज़ाम आ गए थे, तो इसलिए अभी हम भाई लाइक रेगुलर रेगुलर तो नहीं भाई, जो भी वीडियो आएगी भाई दमदार एकदम मज़ेदार आएगी भाई, आपको लाइक ऐसे बोलेंगे वाह भाई वाह क्या वीडियो डाली है। तो यार इसी सपोर्ट को यार मुझे मोटिवेट करने के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब करते रहना। तो भाई आपको मिलते हैं अगली भाई नई वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.